खबरो वाले शेर्ज आज कौन कौन से हैं और अशरत हमारे साथ जो चुके हैं पूरी डीटेल्स के साथ शरत बताई गुड मॉनिंग पूजा तो अफकोस एक थोड़ी ट्रिगर भी बता दें इंडिया के जो आप कह सकते हैं कंपनी हर्शा इंजीनियर से उनकी लॉकिन अपनी चौथे इंटरिम डिविडेंट के अनाउंस कि 26 रुपे प्रतिश शेर का इसका डिविडिल टीट साड़े 8% डारे करने मार्केट प्राइस और अफफ़ए 23 में देखे तो टोटली 75.5 रुपीज जो है टोटल डिविडेंट दिया गया है और विदानता को 65% स्टेक कंपनी में है ग्रीव स्कॉर्टन में प्रमोटर्स ने लगभग 80,000 शेर्स की जो है अक्रिजिशन की और मार्च महीने में लगभग 2,000,000 शेर्स की की है तो उस पर भी फोकस रखेगा टाटा मोटर्स में भी अनॉंस्मेंट आया है कि कमर्शिल वेहिकल प्राइस 5% बढ़ने वाले और इसमें जो है अमिशिन नॉम्स में बदलाओ के कारण ये प्राइस हाइक हो रही है दिव्यारी इंटरनाशनल में तर्टमसिक ग्रूप है वो लगभग 3% स्टेक 500 क्रोड के वैल्यू में भी बेचे हैं डिसेंबर में उनका लगभग 6% स्टेक था और बायर थे फ्रैंक्लिन टेंब्लिटन म्यूचल फंड ग्रीन लाइम में जो है अस्याना फंड ने लगभग 2.6% स्टेक की एकोजिशिशन की है एजी इंफ्रा की बात करें तो लगभग 700 करोड का ओडर पे जाइडस लाइफ साइंस को यूस अफ्डिय अप्रूवल आया है पाइनान्स कोपरेशन की जो इंपॉर्टन बोर्ड मीटिंग हुई थी जहां पर उन्होंने अप्रूव कि 80,000 करोड रेज करने का Fy24 में अब यह बॉंड टर्म लोंस और कमर्शिल पेपर द्वारा होने वाले हैं Sonata Software Focus में रहेगा, largest ever उनका IT deal उन्होंने किया है, 160 million dollars का, अब यह contract 10 साल के लिए और US-based consumer retail company के लिए और end-to-end IT solutions जो है Sonata Software करने वाले हैं और आखरी स्टॉक रहेगा Tata Power, उनके जो renewable energy आम है, वहाँ पे उन्होंने 200 megawatt का solar PV प्रोजेक्ट करार किया है, MSEDCL के लिए वो करने वाले हैं, महराश्या स्टेट में ठीक है, तो Tata Power, Sonata Software, Power Finance Corporation, आशियाना Housing, Greenland, HD InfraJacy, तमाम कंपनिया हैं आज हम देख रहें कि Small Cap और Mid Cap Stock से जुड़ी भी काफी धेर सारी खबरे हैं, यहाँ पर आप नज़द रखें बहुत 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 शुक्राश रदाब का समय देने के लिए और यही सारी details, खबरो वाले shares हमारे सामय रखने के लिए बात करते हैं, Brokerage House के Reports की, कहां पर नज़र है उनकी और उनके रडार पर कौन-कौन से stocks आ रहे हैं यह भी देख लेते हैं और अभी नहीं हमारे साथ जोड़ चुकी है, फूरी details के साथ, बहुत बाताइए तो पहले स्टार्ट करते हैं, जो बैंक्स पर प्रोकरज आई हुए है, यह मौगन स्टानी से है, वहाँ पर मौगन स्टानी हाइलाइट कर रहा कि इंडियन बैंक्स ही जो बैलन शीट है, अभी वह काफी strong हो चुकी है, resilient हो चुकी है, historically देखे उससे काफी better हो चुकी है, बैलन शीट, तो obviously वहाँ पर strong growth है, strong performance है, strong holding है, capital में, asset quality improve हो चुकी है, banks की liquidity terms पे भी काफी काफी strong है, banks की balance sheet, Indian banks की balance sheet, तो इस हिसाब से वो लोग prefer कर रहा है, large private banks, quota, appear कर रहा है, कि वह काफी strong है, अपने peers से भी, और expect करें कि strong earnings भी आएगी ये banking sector में से, तो वह prefer करते हैं, उनका topic है, ICICI bank और access bank, ICICI bank का target है, 1250 रुपीज पर शे, और access bank का target उन्होंने दियो है, 1200 अब shift करते हैं, focus और बात करते हैं, विदानता और हिन्जिंक पे, Investic ने एक note निकाली हुई है, वहाँ पे देखें तो विदानता ने, उन्होंने विदानता का downgrade कर दिया है, sell से previous rating था hold, target price भी cut कर दिया है, और अब target price है, 220 रुपीज पर शे है, यह है विदानता के लिए, हिंदुस्तान जिंक के लिए भी वो लोग maintain कर रहे है, sell rating, target price भी cut कर दिया है, अब नया target price है, 270 रुपीज पर शे है, प्रीविस target price था, 280 रुपीज पर शे है, अब विसी हिंदुस्तान जिंक ने bumper payout दिया हुआ है, मेबी यह last payout होगा है, वो हिंदुस्तान जिंक highlight कर रहा है, as उनके जो पैसे है, अभी वो dry out हो रहे है, cash जो है, वो dry out हो रहा है, तो यह एक important factor है, watch out करने के लिए, इसलिए, invest tech ने downgrade किया है, वेदान को और हिंदुस्तान जिंक पर maintain कियो है, अपनी sell rating, बात करते है, पिडिलाइट की, वहाँ पे brokerage, JP Morgan ने actually note निका ली है, वहाँ reflected है, already earnings और valuation में, demand trends थोड़े steady है, पर rural की recovery अभी पूरी बाकी है, उसके अलावा, बोफा ने note की note है, मननपूरम finance पे, buy rating मैंटेन की है, target price है, 140 रुपीज पशे है, और उन्होंने strong outlook, growth outlook बिलीव कर रहे है, कि उनके non gold business में भी है, तो यह सब stocks रहेंगे focus में, आज brokerage के हिसा बहुत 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 अश्क्रिया आपका, यह सारी जानकाई देने के लिए, तो यह कुछ हैं, brokerage house के report है, आप देखे, कल हम, अब हम, जिस्तरी के से, gold finance कंपनियों में यह तेजी देख रहे है, उस पर भी कुछ reports आई है, हिंदुस्तान जिंग पर report आई है, और banking sector को लेकर भी पॉगल स्टैनली के report आई है, जिसमें की Kota Bank, ICICI और XS Bank उने पसंद आ रहे है, तो तवाम spaces पर आप निज़र रखे,